हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हरी। आज मैं फिर आई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। ये रमज़ान में बनाई जाने वाली रेसिपी है। इसको पीने के बहुत ही फ़ायदे हैं। इसको पीने से ताकत मिलती है, पर इसे रोज़ रोज़ बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए मैं बहुत ही आसान तरीके से इसे बनाऊंगी, जिसे आप एक बार बनाकर पूरे रमज़ान खा सकती हैं या turri बनाकर पी सकती हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले Gari और Badam को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, जिससे इसे पीसने में आसानी हो। साथ में खसखस भी ऐड करेंगे। अब इसका फाइन पाउडर बना लेते हैं। इसे एक बार और चला लेंगे। अभी ये बारीक नहीं हुआ है। अब इस पाउडर को एक बड़े बर्तन में पलट देंगे। तो ये देखिए, मैंने बड़े तसले में पलट लिया है। अब हम मग़ज़ लेंगे, यानी Tarbooz और Kharbooz ki beej. ये दिमाग के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। साथ में Kaju और Akhrot भी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने पैकेट वाला Akhrot लिया है, आप चाहें तो खुला भी ले सकती हैं। इसका भी महीन पाउडर बना लेंगे। तो सबसे पहले मैं Kaju का पाउडर बना लेती हूँ। ये देखिए, Kaju पाउडर रहती हैं। अगर आप इस तरह बनाएंगी तो तो पूरे महीने ख़राब नहीं होगा, ना ही इसमें किसी तरह की महक आएगी। तो चलिए अब मग़ज़ का पाउडर भी बना लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो Like ज़रूर करें। मेरे चैनल को instagram पर फॉलो करना ना भूलें।
तो चलिए अब Tarbooz का बीज पीस लेते हैं। इसे turri में ज़रूर ऐड करें क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और दिमाग को तेज़ करता है। अब इसको भी बड़े बर्तन में पलट लेंगे। अब Akhrot को पीस लेंगे। Akhrot ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो इससे पाउडर में कड़ापन आ जाएगा, इसलिए मैंने थोड़ा ही Akhrot लिया है। तो चलिए इसको भी पीसकर पलट बड़े बर्तन में पलट लेंगे। अब Chuhara को कूट कर इसकी गुठली निकाल देंगे और इसे अच्छे से कूट लेंगे और इसे भी डालकर पीस लेंगे। अगर ये ना पीसे तो कूट कर ही डाल सकती हैं। तो बस अब Talmakhana पीसेंगे। इसका भी महीन पाउडर बना लेना है। तो चलिए इसे मिक्सर में पीस लेते हैं। इस तरह बनाने से रोज़ रोज़ turri बनाने के झंझट से छुटकारा मिल जाएगा। और इसे आप सहरी में भी बनाकर रेडी कर सकती हैं सिर्फ पाँच मिनट में। तो है ना आसान। इसे सहरी में ज़रूर पिए, जिससे दिन भर एनर्जेटिक रहें। अब सब चीज़ों का पाउडर बन चुका है। अब इसे एक एयरटाइट डब्बे में रख लेंगे, जिससे ये पूरे महीने ख़राब नहीं होगा। रखने से पहले इसको अच्छे से मिक्स कर ले, जिससे सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। और चीनी इसमें नहीं ऐड करना है, चीनी बनाते टाइम ऐड करना है। turri बनाने की वीडियो भी मैं जल्द ही अपलोड करूंगी, तो मेरी वीडियो को Like, Comment, Share करना ना भूले। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।